देखिए, 1520 बाबर के काल से लेकर अब तक सदियां बीत गई, प्रतीक्षा थी। क्या आपको कभी लगा कि इस जीवन में भगवान राम को, रामलला को आप Ayodhya के उस मंदिर में विराजमान होते हुए देखेंगे, जो ऐतिहासिक क्षण है उसके आप गवाह बनेंगे?
देखिए, ये विश्वास तो जरूर था कि मंदिर बनेगा, कब बनेगा इसका इंतज़ार भी था, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है, जैसा आपने कहा कि 1528 में बाबर के सेनापति मीर बाकी ने उस मंदिर को केवल इसलिए तोड़ा कि मुगल ये जानते थे, बाबर ये जानते थे कि भारतीयों के मन में राम है, उनके रोम रोम में राम है, और वो दिखाना चाहते थे कि देखो तुम्हारा भगवान भी तुम्हें नहीं बचा सकता, क्योंकि तुम्हारे भगवान को भी हम समाप्त कर सकते हैं। और इसलिए वो Babri ढांचा वहां पर उन्होंने तैयार किया। वो मस्जिद नहीं थी, कोई नमाज नहीं पढ़ेगी, वो एक इस प्रकार का कलंक हमारे ऊपर था कि जो नासूर बनकर इतने सालों तक हमको चुभता था। और मैं भी हमेशा ये विचार करता था, Rammandir तो बन ही गया था, जैसे ही Babri ढांचा ढहाया गया वहाँ Rammandir बना, राम जी का दर्शन भी हम लोगों ने लिया, लेकिन क्या भव्य Rammandir जिसकी परिकल्पना हमने की थी वो हम लोग देख पाएंगे। लेकिन मैं प्रधानमंत्री मोदी जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिस गति के साथ इसका निर्माण हुआ है और प्रधानमंत्री जी के हाथों से अब वहाँ प्राण प्रतिष्ठा भी हो रही है, तो मेरे जैसे करोड़ों करोड़ों लोगों के सपनों को पूरा करने का काम हो रहा है।